C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तूत है कक्षा 6 की उर्दू की पाठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम गोडे और हिरन की कहानी हजारों साल पुरानी बात है एक हिरन और घोडे में बड़ी दोस्ती थी एक बार किसी बात पर दोनों में जगड़ा हो गया मार पीठ की नौबत आ गई हिरन हलका फुलका और फुर्तीला था उसने उचल उचल कर घोडे को पीटा मार पीठ में घोडे को बहुत चोटाई उसे अपने आपको संभालना मुश्किल हो गया घोड़ा कुछ ना कर पाया और हिरन मार पीठ कर चलता बना घोड़े को बहुत गुसा आया उसने सोचा इस हिरन से जरूर बदला लूगा घोड़क बहुत दिनों तक जंगल में मारा मारा फिरता रहा एक दिन उसके नजर एक आदमी पर पड़ी जो तीर कमान लिये शिकार की तलाश में फिर रहा था घोड़े ने पूछा भई भई आदमी तुम जंगल में अकेले क्या करते भी रहे हो मैं शिकारी हूँ और शिकार की तलाश में हूँ सुनो अगर मैं तुम्हें कोई शिकार दिखा दूँ तो तुम क्या उसे मार दोगे हां क्यों नहीं मेरा तो काम ही यह है इस जंगल में एक हिरन रहता है तुम चाहो तो उसे मार सकते हो मारने को तुम्हें मार दूँ लेकिन तुम ही बताओ कि मैं उसके पीछे कैसे दौड सकता हूँ अगर तुम मेरी मदद करो तुम मैं उसे मार दूँ हाँ क्यों नहीं मैं तुम्हारी क्या मदद करो मुझे अपनी पीट पर बैठा लो और वहां ले चलो जहां वो हिरन रहता है हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं आप बैठिए मेरी पीट पर आ जाईए एक बात सुनो अगर तुम्हें तकलीफ ना हो तो मैं तुम्हारे मूँ में लगाम डालूँ हाई लगाम लगाम से क्या होगा लगाम से ये फायदा होगा कि जिस तरफ हिरन नजर आएगा मैं उसी तरफ लगाम मोड दूँगा तो मुधर चल पड़ना का निशाना बना दूँगा हाँ हाँ शिकारी ने घोडे के मूँ में लगाम डाल दी और दोनो हिरन की तलास में निकल पड़े थोड़ी ही दूर गए थे के हिरन नजर आया यही है वो हिरन तुम उसे मार दो घोड़ा तेज तेज दौड़ने लगा दौड़ते दौड़ते वो हिरन के बिलकुल करीब पहुँच गया शिकारी ने तीर चलाया तीर हिरन के सीने पर लगा अब घोड़े ने शिकारी से कहा भाई शिकारी मैं तुम्हारा एहसान मंद हूँ कि तुमने मेरे दुश्मन का काम तमाम कर दिया अब तुम अपना शिकार ले जा सकते हो मुझे पहले नहीं मालूम था अब पता चला है कि तुम तो बड़े काम के जानवर हो ये कहकर उसने लगाम खींची घोड़ा बेचारा बेबस हो गया करता तो क्या करता अरे लगाम निकालो निकालो अब तो अब तो अब तो चलना ही पुड़ेगा मैंने अपने दोस्त से बदला क्यों लिया ये लगाम शिकारी घोड़े को बस्ती में ले आया वो दिन और आज का दिन घोड़े के मूँ से लगाम नहीं निकली और घोड़े का काम ही ये है कि वो आदमी को अपनी पीट पर बैठाए फिरता है इसी लिए तो कहते हैं कि आपस का लड़ना जगणना ठीक नहीं घोड़े और हिरन की कहानी अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम सैयोजन, डॉक्टर चमन आरा, कलकार, परवेश गोहर, शमाईला परवेश और नीरत शर्मा धुनेंकन, बटिलेंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम निर्मान, निर्देशन वद्वनिसंपादन, वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत